अंकिता की सासुमा पर भढ़की ये टीवी आक्ट्रिसेज। अंकिता को दी हिम्मत। पिक बॉस के घर में कल रात अंकिता की सासुमा और मा दोनों ने एंटर किया। अंकिता जितनी खुश अपनी ममी से मिलकर हुई उतनी ही खुशी उन्हें सासुमा से मिलकर हुई लेकिन सासुमा ने तो उनकी कलास ही लगा दी एक एक करके विकी की ममी ने अंकिता को उनकी गलती दिखाई जो शायद बाहर बैठी कुछ टीवी आक्टरसिस को पसंद नहीं पिग बॉस 17 की कंटेस्टन ऐश्वर्य शर्मा ने एक न्यूस पोर्टल को इंटर्व्यु देते हुई कहा कि मा का ये कहना पसंद नहीं आया कि पती देवता होता है उन्होंने कहा कि विकी कोई देवता नहीं है और उन्होंने अंकिता को भी बहुत कुछ कहा है एश्वरया ने कहा कि दोश हमेशा महीला पर मड़ा जाता है उन्होंने ये भी कहा कि सिर्फ इस लिए कि विकी उनका बेटा है वो उनसे कुछ नहीं कह रही है और सिर्फ अंकिता पर आरोप लगा रही है एश्वरय शर्मा ने माना कि उन्हें अंकिता बिलकुल भी पसंद नहीं है लेकिन इस पार उन्हें विकी की मा की बात बुरी लग गई काम्या पंजाबी ने अपनी ट्विटर पर अंकिता को सपोर्ट करती हुए कहा कि जिन्दगी में अपस एंड डाउन आते है लेकिन तुम स्ट्रॉंग रहना डालिए ट्वीट पर एक नजर रश्मी देशाई ने अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट शेयर कर कहा कि अंकिता कोई रोड पर नहीं पड़ी थी और ना ही वो जबर्दस्ती विकी को घर में लेकर गई थी सनी आर्या की पत्नी दिपिका आर्या ने विडियो के जरिए पिकी की मम्मी पर अपनी नाराज की जताई जैसे रो के जानने भी है ना माल लो के मपापा हनु है प्रॉब्लम होगी तो अगयों सानु केंदे है वो तो सारे आधे कार हुं दी है कोई दिक्कत नहीं तो सी लाइव एग्जाम मतलब मैं की बोला यार लोग मतलब किन्ना कुछ लोग एक इंसानु डिप्रेस्ट कर दे एक शोच पुड़ी बैटी होई यांकिता ओ में हजबन वाइट जो मर जी उन्दा वे यार ओधी सासुमा आपके वननु केंदे जिस दिन तुने मेरे बेटेर को लात मारी जुना तो मेरे पती ने उसे टैंक तेरी ममी को गौल लगा के बोला कि भाई तुम भी ऐसे ही लात रिद्धी ढोगरा ने ट्वीट कर लिखा अंकिता ऐसे वन साइड़े जज्मेंट डिजफ नहीं करती खुद के लोगों का सपोर्ट होना जरूरी है अंकिता की सासुमा की बाते सुन काफी ज़्यादा इमोशनल हो गई और अपनी ममी की गोद में सिर रख कर रोनी लगी आपका क्या कहना है इन स्टार्स की बयान पर बताए हमें कमेंट बॉक्स में और अलसो दो फोलो लाइक और सब्सक्राब टेली मसाला और फेस्बूक इंस्तग्रम और यूटूब